नमस्कार, मैं हूँ पंडित अरविंद गौड़। स्वागत करता हूँ आपका अपने YouTube channel Jyotish with Arvind Gaur में। और हमारी आज की चर्चा का विषय है सप्तम भाव पर दृष्टि फल। ग्रहों का सप्तम भाव पर जो दृष्टि का प्रभाव आता है उसी को समझने के लिए आज का ये पूरा वीडियो बनाया गया है। अपनी तरफ से पूरा प्रयास करूँगा कि एक एक बात समझ में आ जाए, कुछ शॉर्टकट्स बताने की कोशिश करूँगा और चार पाँच एग्जाम्पल भी दूँगा जिससे ये बात बिल्कुल ही क्लियर हो जाए आपको। हर ग्रह का अपना एक प्रभाव होता है, हर ग्रह की अपनी एक राशि होती है। तो वो जो राशि होती है वहां वो मित्र भी हो सकता है, शत्रु भी हो सकता है, नीच राशि में हो सकता है, उच्च राशि में भी हो सकता है। तो इस सारे कॉम्प्लिकेशन को भी मैंने थोड़ी कोशिश की है, थोड़ा समराइज किया है जिससे आपके लिए इसे समझना सहज हो। सूर्य, मंगल, शनि, राहु और केतु, ये जो पाँच ग्रह हैं इनकी विच्छेदात्मक दृष्टि होती है। यानी अगर ये मित्र की दृष्टि से भी देख रहे हैं तब भी थोड़ा बहुत बुरा प्रभाव, संघर्ष दे सकते हैं प्रारंभिक जीवन का। और अगर ये शत्रु दृष्टि से देख रहे हैं तो फिर अत्यधिक खराब प्रभाव देंगे। बाकी बचे हुए जो चार ग्रह हैं जिसमें हमने चंद्र, बुध, शुक्र और गुरु की बात, अगर वो शत्रु दृष्टि या नीच दृष्टि से देख रहे हैं तब अधिक खराब प्रभाव देंगे, अन्यथा उतना खराब प्रभाव नहीं आता। हर ग्रह की अपनी कुछ दृष्टियाँ हैं, उन दृष्टियों को समझते हैं। तो मैं एक टेबल दिखाता हूं, उसे देखिए। आप इस टेबल में बिल्कुल देख पा रहे हैं कि हर ग्रह की कितनी दृष्टियाँ हैं। सभी ग्रहों की सातवीं पूर्ण दृष्टि होती ही है, जो अपने भाव जहाँ वो बैठेंगे वहाँ से सातवें भाव को देखेंगे। और हमारे आज के वीडियो में अगर वो लगन में सातों ग्रह यानी नौ के नौ ग्रह अगर लगन में होंगे, जो कभी हो नहीं सकता, एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो उसकी पूर्ण दृष्टियाँ आपके सप्तम भाव पर आएँगी। नौ में से कोई सा भी ग्रह बैठे या भाव ये था। कुछ ग्रहों की अलग अलग दृष्टियाँ भी हैं, जैसे गुरु, राहु और केतु की दो और दृष्टियाँ भी हैं, पांचवी और नौवीं, सातवीं सबकी है। मंगल की एक और दृष्टि है चौथी और आठवीं, शनि की एक दृष्टि है दसवीं और तीसरी, यानी वो जहाँ बैठे हैं वहाँ से तीसरी दृष्टि को भी देखते हैं शनिदेव। तो इन सबको एक एक करके समझाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम उन चार ग्रहों की बात करते हैं जो सिर्फ एक दृष्टि के ही मालिक हैं, वो हैं सूर्य, बुध, चंद्र और शुक्र। जैसा कि आप इस फोटो में भी देख पा रहे होंगे कि वो केवल अपनी एक ही दृष्टि से, यानी वो सप्तम भाव को केवल तभी प्रभावित करेंगे जब वो लगन में बैठे होंगे, अन्यथा नहीं।
मंगल जन्म कुंडली के बारहवें भाव में बैठा होगा, वहाँ कौन सी राशि है अभी इसकी चर्चा बिल्कुल छोड़ दीजिए, सिर्फ बारहवां भाव देखिए, लगन भाव देखिए और चौथा भाव, तो वो मंगल आपके सप्तम भाव पर पूर्ण दृष्टि डाल रहा है। इसी तरह से गुरु, राहु और केतु ये जन्म कुंडली के तीसरे घर, लगन में और ग्यारहवें घर में बैठेंगे, तभी केवल सप्तम भाव पर इनकी दृष्टि आएगी और कहीं से भी नहीं। शनि की दृष्टि लगन भाव से तो आएगी ही, तीसरे भाव से और दशम भाव से भी आएगी। तो ये हुई अलग अलग मैंने ये बात बताई। अच्छा, इन सबको एक साथ एक ही पिक्चर में कोशिश करते हैं देखने की कि इस फिल्म में अगर आप देखेंगे, इस फोटो में आप देखेंगे तो मैंने सारे ग्रहों को एक साथ रख दिया है कि वो यहाँ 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 होंगे तभी दृष्टि डालेंगे। यानी कोई भी ग्रह दूसरे, छठे और आठवें में बैठ के सातवें भाव पर दृष्टि नहीं डाल सकता। ये एक ऐसे ही समझने के लिए बात थी। अब बात आती है कि एक टेबल से हम समझने की कोशिश करते हैं कौन से ग्रह कैसे मित्र होते हैं, कहाँ शत्रु। ये आपके सामने टेबल है, मैं इसके डिटेल पढ़ूंगा, टाइम लगेगा, लेकिन सिर्फ समझाने के लिए एक बात बता देता हूं। जैसे सूर्य के लिए लिखा है कि वो दो नंबर, यानी अब ये दो नंबर कौन सा है इसे समझ लें। सातवें भाव में अगर मैथमेटिकल नंबर ये होंगे तो, और कहीं से मतलब नहीं। सप्तम भाव में हम सूर्य की राशि की दृष्टि मान लो बात कर रहे हैं, सूर्य की दृष्टि की, और सप्तम भाव में दो नंबर है तो बुरा प्रभाव देगा, सात नंबर है तो बुरा प्रभाव देगा, दस नंबर है तो बुरा प्रभाव देगा, ग्यारह नंबर है तो बुरा प्रभाव देगा। इससे हमने क्या सीखा कि वहां वो अगर अपनी शत्रु राशि में है, नीच राशि में है तो दृष्टि तो खराब प्रभाव आएगा। तीन और छह नंबर यानी बुध की राशियां होगी तो सम प्रभाव देगा, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा। और अगर वहीं पर कर्क राशि है, मेष राशि है, वृश्चिक राशि है, धनु है, मीन है, तो यहां पर उसका प्रभाव अच्छा आएगा। ये एक एग्जाम्पल में मैंने समझाने के लिए दिखाया। टेबल आपको दिखाई दे रही है, इसे मैं और बड़े स्क्रीन पे, पूरे स्क्रीन पे दिखा रहा हूं जिससे आप इसे ध्यान से देख सकें। इसका स्क्रीनशॉट लेने, ये आपके बड़े काम आएगी बात है। तो हमने क्या देखा, सबसे पहले अभी तक सिर्फ इतना हम जरूर सीख गए कौन सा ग्रह आपकी कुंडली में कहां बैठा है। आपको कुछ नहीं करना है, अपनी जन्म कुंडली को लेकर बैठना है और ध्यान से देखना है किस ग्रह की दृष्टि आप देखना चाह रहे हो। एक एक करके पकड़ के चलो। सूर्य को देखो, अगर लगन के अलावा आपका सूर्य कहीं भी बैठा है तो वो सप्तम भाव पे दृष्टि प्रभाव नहीं देगा। इसके बाद सूर्य के बाद आ गई चंद्र। चंद्र भी अगर लगन भाव में बैठा है तभी केवल वो अपना दृष्टि प्रभाव देगा। इसी तरह बुध और शुक्र भी, ये चारों ग्रह सिर्फ लगन में बैठ के ही दृष्टि प्रभाव देते हैं। अब यहाँ तक आपको समझ आ गया कि कौन कौन से ग्रह देखते हैं। तो जब आप जन्म कुंडली लें और जो जो ग्रह देख रहे हैं सिर्फ उन्हें सर्किल कर लें, तो हमने आधा काम सीख लिया कि हमारे कौन कौन से ग्रह इसको देख रहे हैं। ठीक है, अब आती है बात कि वो अच्छे हैं या बुरे, या बुरा फल दे रहे हैं या अच्छा फल। इसे देखने के लिए मैं आपको अभी चार पांच एग्जाम्पल बताता हूं, जिससे यह बात समझना बहुत आसान हो जाएगा। पहला एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए, ये कुंभ लग्न की कुंडली है। आपको भी बिल्कुल ऐसे ही अप्रोच करना है जैसे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। कुछ नहीं सोचना है, एक एक करके ग्रह को देखना है। देखिए, सबसे पहले सूर्य कहाँ है? सूर्य इस कुंडली में इस भाव में, ठीक है, यहां से सूर्य की दृष्टि पड़ ही नहीं सकती, केवल वो यहां से देख सकता है। सूर्य कैंसल। चंद्र पे ध्यान दीजिए, चंद्र इस भाव में, उसको भी यहां होना चाहिए था, चंद्र कैंसल। इसके बाद आई मंगल की बारी, मंगल इस भाव में, वो भी नहीं देख सकता किसी हालत में भी सप्तम भाव पर। मंगल के बाद बुध की बारी, बुध इस घर में बैठा है, वो भी नहीं देख सकता। बुध के बाद आई गुरु, गुरु को ध्यान दीजिए, वो इस घर में, वो यहाँ कोई दृष्टि नहीं डाल सकता क्योंकि उसकी इन तीन घरों में उसे होना चाहिए था। शुक्र अगर लगन में होता तो दृष्टि डालता, वो भी नहीं डाल रहा है। शनि इस घर में होता, इस घर में होता या यहाँ होता तो दृष्टि डालता, सब कैंसल। राहु लगन में बैठा है और लगन में जो भी ग्रह बैठेगा वो दृष्टि डालेगा। तो इस कुंडली में केवल एक राहु यहाँ दृष्टि डाल रहा है और वो जिस भाव पर दृष्टि डाल रहा है वहां कौन सा मैथ का नंबर है? पांच। ये सिंह राशि है और सिंह राशि में वो मित्र दृष्टि नहीं डाल रहा, शत्रु दृष्टि डाल रहा है। और शत्रु दृष्टि डालेगा तो वहां पर कुछ बिगाड़ करेगा, कुछ नुकसान करेगा, कुछ तकलीफ देगा। तो यहां पर राहु की जो एकमात्र दृष्टि है वो कुछ कष्ट देने वाली है, भला करने वाली नहीं है। दूसरे एग्जाम्पल पे ध्यान देते हैं। ये धनु लगन की कुंडली है, नौ नंबर, और लगन में ही सूर्य बुध बैठते हैं। जो भी ग्रह लगन में बैठेगा, जैसे सूर्य और बुध, वो पूरी सप्तम दृष्टि से यहां देखेगा। चंद्र यहां बैठे हैं, वो नहीं कर सकते, मंगल भी नहीं देख सकते, केतु भी नहीं, शनि भी नहीं, क्योंकि इनकी दृष्टियां अलग हैं। सिर्फ राहु यहां पर अपनी नौवीं दृष्टि से देख रहा है। तो कितने ग्रहों ने देखा? सूर्य ने, बुध ने और राहु ने, तीन ग्रह। सूर्य की यहां पर सम दृष्टि है, मित्र दृष्टि है, कोई तकलीफ नहीं है। सूर्य यहां पर लाभ देगा, धन लाभ होगा, वैवाहिक जीवन के सुख, जीवन स्तर, वो अपनी तरफ से यहाँ कोई विशेष तकलीफ नहीं देगा। बुध स्वदृष्टि से देख रहा है, निश्चित रूप से वैवाहिक जीवन के सुखों को बढ़ाने वाला है, कोई समस्या वो भी नहीं देगा। और राहु यहाँ अपनी उच्च दृष्टि से देख रहा है, तो कुछ हद तक राहु भी यहाँ कोई विशेष बुरा प्रभाव नहीं करेगा, उसका भी लाभ ही होता हुआ दिखाई देगा। एक और तीसरा एग्जाम्पल है, इस पे ध्यान देते हैं। ये मीन लगन की कुंडली है और सूर्य, बुध, गुरु, शुक्र यहाँ बैठे हैं, मंगल यहाँ, केतु, शनि, ये आप देख पा रहे हैं। एक एक करके आप सारे ग्रहों को देखिए, मैं सभी को बार बार बताऊँगा तो समय बहुत लगेगा। यहाँ मंगल अपनी चौथी दृष्टि से, शनि अपनी दसवीं दृष्टि से और गुरु अपनी पांचवी दृष्टि से, केवल तीन ग्रह यहाँ पर देख रहे हैं। मंगल की यहाँ शत्रु दृष्टि है, आप देखो बराबर में टेबल है, उससे भी देख सकते हैं। तो मंगल यहाँ शत्रु दृष्टि से देख रहा है, लाभ नहीं होगा। शनि यहाँ सम दृष्टि से देख रहा है, बराबर बराबर रिज़ल्ट देगा। गुरु भी यहाँ शत्रु दृष्टि से देख रहा है। तो तीनों दृष्टियों में दो दृष्टियाँ यहाँ पर शुभ नहीं कर रही, एक दृष्टि एवरेज प्रभाव दे रही है। तो निश्चित रूप से इस कुंडली में वैवाहिक जीवन को लेकर के कुछ तनाव संभव है, यही तरीका है इसे देखने का। एक और एग्जाम्पल पे ध्यान देते हैं, ये मकर लगन की कुंडली है। लगन में ही तीन ग्रह, सूर्य, बुध और चंद्र बैठते हैं, मंगल इधर। सभी ग्रहों को एक एक करके लेता हूँ। सूर्य पे ध्यान दीजिए, जो ग्रह लगन में बैठेगा वो देखेगा, चंद्र लगन में वो भी देख रहा है सप्तम भाव को, बुध लगन में वो भी देख रहा है। मंगल अपनी आठवीं दृष्टि से देख रहे हैं, लगातार चार ग्रहों ने देखा, और राहु भी अपनी नौवीं दृष्टि से यहाँ देख रहे हैं। तो पाँच ग्रहों की यहाँ पर सप्तम भाव पर दृष्टि है। एक एक करके समझ लेते हैं। सूर्य की यहाँ पर मित्र दृष्टि है, चंद्र स्वदृष्टि से देख रहा है, बुध यहाँ शत्रु दृष्टि से देख रहा है, मंगल नीच दृष्टि से, और राहु मूल त्रिकोण। इतनी गहराई में जाने के बजाय आप बराबर में जो टेबल है उस पर ध्यान दीजिए। सूर्य के आगे जो अच्छे पॉइंट्स में लिखा है, हरे रंग के ब्रैकेट के अंदर दिखाया है, उसमें चार नंबर है, तो सूर्य की दृष्टि शुभ हुई, आपको इससे इतना ही देखना है। चंद्र के आगे चार नंबर लिखा है, चंद्र की दृष्टि कहाँ पड़ी? चार नंबर पे। तो चंद्र के आगे अगर आप टेबल में देखेंगे तो चार नंबर बढ़िया है, ग्रीन में लिखा है, फायदा करेगा। और बुध जब चार नंबर में और आप लिस्ट में देखेंगे तो वो रेड कलर में दिखाया है, तो बुध यहाँ लाभ नहीं देगा, राहु यहाँ पे लाभ देगा। मंगल नीच दृष्टि से देख रहा है तो आप लिस्ट में देखिए मंगल के लिए खराब दृष्टि। तो जो शुभ भाव से देखेंगे उस घर के शुभ फल की वृद्धि करेंगे, सामर्थ्य की वृद्धि करेंगे, वैवाहिक जीवन का सुख, जीवन स्तर, रोजमर्रा की आमदनी और सुखों में इसमें बढ़ाव मिलेगा, अवसर मिलेगा आगे बढ़ने का, अन्यथा खराब स्थिति। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, इस एग्जाम्पल पे ध्यान देते हैं। ये तुला लगन की कुंडली है, लगन में तीन ग्रह सूर्य, मंगल, चंद्र बैठे हैं। एक एक करके समझ लेते हैं। सूर्य लगन में बैठे हैं इसलिए देखेंगे, चंद्र लगन में बैठे हैं इसलिए देखेंगे, मंगल भी लगन में बैठे हैं इसलिए देखेंगे। तो तीन ग्रहों की तो बिल्कुल स्पष्ट सातवीं दृष्टि आ गई। राहु की पांचवी और गुरु की नौवीं दृष्टि भी आ रही है, तो यहाँ पर भी पाँच ग्रहों ने अपनी दृष्टि सप्तम भाव पर डाली।
सूर्य एक नंबर को देख रहा है। अब आप लिस्ट में चेक कीजिए, सूर्य का जब एक नंबर दिखाया जा रहा है तो उसके लिए मित्र है, यहाँ वो शुभ फल देंगे। मंगल के लिए भी एक नंबर शुभ फल है, चंद्र के लिए भी एक नंबर बुरा नहीं, इसका मतलब ये तीनों ग्रहों का प्रभाव यहाँ शुभ है। गुरु के लिए भी एक नंबर यानी मेष राशि को देखा जाना शुभ है। तो चार ग्रहों का प्रभाव शुभ, राहु यहाँ बुरा प्रभाव देंगे। चार ग्रह अगर शुभ फल दे रहे होंगे और एक ग्रह कम शुभ फल दे रहा होगा तो इसे इसी अकॉर्डेंस में लाभ और हानि को हमें परसेंटेज वाइज समझ लेना है। यही इसका तरीका है। अपनी जन्म कुंडली लीजिए, आराम से एक एक करके सारे ग्रहों को मेरी तरह लिख लीजिए, हर एक की दृष्टि पे ध्यान दीजिए, टिक मार्क कर लीजिए कौन कौन से ग्रह देख रहे हैं, फिर वो अच्छे हैं या बुरे, इसी हिसाब से टिक लगाइए, अच्छा बुरा या जो भी बनता है। लिस्ट आपके सामने है, आपके पास एक लमसम एग्जैक्ट सिचुएशन आ जाएगी। लगन कोई सी भी हो तब भी आप एक बार में शॉर्टकट से ये बात समझ सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये विषय जरूर समझ में आया होगा, ज़्यादा मुश्किल नहीं था। मैंने अपनी तरफ से प्रयास करा कि ये बात समझ में आ जाए, इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन ना हो। साधारण से तरीके से बोलें तो जो भी ग्रह सप्तम भाव पर शत्रु या बुरी दृष्टि से देखेगा तो उसका बुरा प्रभाव होगा, मित्र और शुभ दृष्टि से देखेगा तो उसको शुभ लाभ होगा। उसको देखने के लिए मैंने शॉर्टकट बनाने का प्रयास किया है जो आपके सामने रखा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और आगे शेयर भी कीजिए। आप अपनी जन्म कुंडली दिखाने के लिए संपर्क करना चाहते हैं तो मेरे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। यह सुविधा कुछ शुल्क लेकर आपको दी जा सकती है। और जब व्हाट्सएप करेंगे तो सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।